मैं भूल गया था एक चीज बोलने के लिए आपको फर एक्जाम्बूल आपको गाड़ी जो है वो अन है आप जाके किदर गाड़ी पर गाड़ी को रखते हो या फिर पार्किंग में लगाते हो तो इसके बाद यह जो चाबी है न आफ करते हो न तो गाड़ी के न चार इंड आरम सिस्टम जो है वो इंस्टल हो चुका है तो यह कैसा है क्या है उसका रिभ्यू में देने वाला हूं इसका जो पाइंग लिए ना गाइस बो में डिस्क्रिप्शन में डाल दूँगा उससे पहले न मैं आपको दिखाना चाहूंगा जैसे की गाड़ी पहले से नर्माल है और यह रहा और करना है और बाकी गाड़ी है ना चल चुका है अभी 2530 किलो मीटर तो चावी को हम निकल देते हैं पहले तो पहले ना मैं बोल दूँगा इस इसका जो ब्राइड है जो मैं अलराम सिस्टम इंसल करवाया हूँ वह है रूट्स का और बाकी ना इसके अंदर आपको दो की मिल जाएगा ऐसे मलब दो रिमोड मिल जाएगा और इसके इसके साथ बैक्टरी जो है इसके अंदर ही आप आपको आमाजन या फिर फ्लिपकरण में मिल रहा है तो इसको आप वहेड करो जितना हो सके बाकी इसका रिभ्यू दे देते हैं ये कैसा काम करता है क्या तो पहले ना मैं बोल दूँगा जब भी ना ये इसको आप यूज कर रहे हो ना तब ये ध्यान में रखो कि आपका आपका गारी जो है बो नियूटरल में रहे इंस्टल करने के बाद आपका जैसे ही normal function होगा वो येसा ही होगा अगर इसको आप use भी ना करते हो ना तो भी ठीक है तो तो येसा ही है गाईज इंजीन को आपको आरू करना है फिर ये अपना start हो गया वाइक ठीक है और उसके बाद हम इंजिन को आफ कर देते हैं यह चाबी निकाल देते हैं है आप चाहो तो हैंडल लॉक कर सकते हो वैसे कुछ ज़रुवत नहीं और बाकि इसमें चार चीजें आपको देखने को मिल जाता है एक तो हो गया यह यह बाला बटन जो है लॉक का यह बाला बटन अनलग का यह स्टार्ट होने के लिए और बाकि यह यह पार्किंग साइरन है और पार्किंग में कहीं पर रखे हो और आपको पता नहीं चल रहा है तो आप 100 मिटर के रेडियस के अंदर आप इसको यूज कर सकते हो तो पहले बात कर लेते हैं इसके लॉक के बारे में तो बाइक जो ह यह साइरन साइरन आ जाता है फास्ट वाला साइरन जो है वो थोड़ी देर तक बजेगा लेट से की वान सेकेंड टू सेकेंड इन मैक्सिमम तो फिर इसको अनलो करने से पहले मैं बोल देता हूं फर एक्जांपल कोई भी आके आपको आपका गारी के अंतर के मास्टर की हो तक इसके पाइल अगर जर्त करेंगा तो अधरी स्टार्ट करेंगा तो गारी नहीं और खेंट को ऑधा कि अरे प्लास पुएंट मैं पहले इसको अनलों कर देता हूं हुँ मैंने यह प्रेस करूँगा गारी स्टार्ट करने के लिए तो पहले जो है न देखो अब दो बार इसको प्रेस करेंगे तो गारी आप्टोमेटिक स्टार्ट हो जाएगा ठीक है और इसको अगर आप स्टार्ट आफ करना चाहरे हो तो फिर यह उनलक बटन को दबा दो तो गा यह रहा एक बार और यह रहा दो बार दो बार में गाड़ी स्टार्ट हो जाएगा और हाँ अगर आप गाड़ी स्टार्ट में हैं और आप यह रिमोड से गाड़ी को स्टार्ट कर रहे हो और मैं क्या करूंगा चाबी को अंदर घुसाओंगा और फिर इसको आफ करने के तो आपको यह unlock button दबाना है तो गारी अपने आप बंद हो जाएगा और यह रहा guys 4 button, 4 button का काम यह है कि for example आप पार्किंग में डाले हो गारी को या फिर रखे हो तो आपको चाहिए कि आपके गारी कहां है आपको यह पता लगाना है तो आप इसको यह कर सकते हो यूज कर सकते हो तो आपको कुछ A सा सुनाई देगा फिर same button या फिर unlock button को दबाऊगे तो वो फिर से default setting पे आ जाएगा तो यह चीजे है guys और बाकी इसका quality के बाद करूँ तो quality यार जबड़ दसते quality और एक साल का warranty मिलता है इसके उपर और बाकी इसका जो price बगरा है बो कुछ 1700 या फिर 1800 के आसपास मिलता है लेकिन आर Amazon में मैंने चेक कर रहा था बो कुछ 1900 का आसपास दिखा रहा था इसका price और मैं जो यह install कर वाया हूँ guys यह मैं install कर वाया हूँ अपने local में local means अपना यहाँ पे एक बो है bike modification center है तो bike modification center में यह install कर वाया था तो इसका cost मुझे 700 plus 100 fitting charges के लिए पड़ा था तो मुझे लंसम कुछ 1800 के आसपास लगा था तो काफी सही product है और मतलब same type के चीज़ है न guys आपको मिल जा रहा है 700 800 लेकिन guys यह roots company है यह बहुत अच्छा है और reliable है यह तो मैं बोलूँगा अगर इसको आप install कर वाते हो तो 2 साल तक minimum 2 साल तक यह पकड़ के चलो कि 2 साल तक आपको मतलब change करने या फिर वो कुछ भी क्या बोलते हैं उसको की change बगेरा करवाना इंस्टल करवाना और कुछ चीज़े चाहिए ही नहीं और मैं यह चीज़े क्यों इंस्टल करवाया guys कि आपको तो पता यह यह जो है अपना Yamaha connection का यह तो मतलब क्या है रद्दी है कुछ काम के ही नहीं है तो इसलिए मैं यह use करा मतलब यह इंस्टल करवाया और बाकी इसका जो काम है ना बो मैं rating दूँ तो यह 9 out of 10 दूँगा और इसका link बगेरा guys बो Amazon में ही मिलता है तो Amazon और एक है अपना extremes तो extremes और Amazon में यह out of stock है तो आपको wait करना पड़ेगा जैसे ही आता है तो मैं उसका link भी दे देता हूँ बस check करते रहो और बाकी local में अगर मिल रहा है तो फिर आप use कर सकते हो इससे कुछ problem नहीं है आप आराम से use कर सकते हो तो फिर से मैं दुबारा check करवाता हूँ तो यह रहा अपना lock यह रहा unlock उसके बाद यह जो है गारी start होगा फिर आपको same button डालोगे ना तो कुछ फाइदा नहीं है तो आपको unlock button ही डालना है मतलब दबाना है तो गारी off हो जाएगा उसके बाद यह रहा अपना alarm system तो alarm अगर कहीं पे आपको गारी मतलब point out करना है तो आप इसको यूज कर सकते हो फिर unlock button दबा दो तो गारी by default में आ जाएगा तो यह था guys कुछ key और key का quality डाल देता हूँ क्या चीज़े क्या नहीं तो आप जाके check कर सकते हो और बाकी कुछ help अगरा चाहिए तो instagram का ID भी डाल देता हो यह तो आराम से जाके DM कर सकते हो तो फिर मिलते हैं guys एक नए वीडियो में तब तक by joy in and take care